हेलो स्टुडेंट्स, वेलकम टु डॉक्टर दीपाडा के नीद बायोलोजी आइड इन टुडेश सेशन हम मेंली डिस्कस करेंगे कि हाउ टो डिवाइड दा इन्टायर सिलेबस और बायोलोजी जो बायोलोजी के आपके 38 चेप्टर से इंक्लूडिंग 11th and Class 12th उनको आप किस तरह से डिवाइड करें और डिवाइड करके या डिस्ट्रिब्यूट करके आप अपनी स्टडीज को स्टार्ट करें क्योंकि लास्ट सेशन में हम अल्रेडी डिस्कस कर चुके हैं कि 160 डेज आपके पास हैं चार्ट का प्रिप्रेशन है तो सो मेनी तिंग्स अर देर आप टेस्ट पेपर्स को सॉल्व करना स्टार्ट करेंगे ठीके यहां पर आप देखें जो फ्रेक्शन में ने किये हुए हैं स्टार्ट करेंगे और जब आपके वो चैप्टर्स प्रिप्रेशन का इसके त्रू एक तो आपको बहुत ज़्यादा स्ट्रेस नहीं होगा या बार-बार आपको कंफ्यूजन नहीं होगा कि अगर हम 11 प्रिपेर कर रहे हैं तो 12 के टॉपिक्स मेरे स्किप हो रहे हैं या जो स्टुडेंट्स 12 बोर्ड के साथ नीट की प्रिप्रेशन कर रहे हैं उनको भी इस्ट्रेस नहीं होगा कि only वह 11 पे प्रिपेरेशन कर रहे हैं बढ़ 12 बोर्ड का प्रिप्रेशन नहीं हो रहे हैं तो यहां पर जो मैं आज इस्ट्रिबूशन लाया है टॉपिक्स का तो आस सच एक्चुली टॉपिक्स में नहीं यूज किया है यहां पर यूनिट को डिस्ट्रिबूट किया है और अल्टरनेट यूनिट्स को रखा हुआ है फ्रॉम 11 और 12 जिसके करण आपका इक्वली प्रोर्ट पोर्शन जो होगा वो प्रिपेर होते जाएगा यहां पर याद रखे है जब आप प्रिपरेशन करना स्टार्ट कर चुके है तो यहां पर आप देखे लास्ट सेशन में भी मैं बार बार कह रही हूं 11 के 22 चेप्टर से और क्लास 12 के 16 चेप्टर है वेटेज अगर आप देखेंगे तो क्लास 12 का ज़ादा है वैसे तो जो क प्रिपरेशन से वह जिनरली नियर आ रहे हैं 45 45 या लिटल बिट डिफरेंस हो सकता है ती 42 और आपका 45 के बीच में यहां पर आप देखते हैं तो 50 50 परसेंट रेशों यह 11 ते 12 से बट तो 16 चेप्टर में से आपके 42 और 45 क्वेशन सारे वहीं आप देखेंगे अगर क्लास 11 के 22 चेप्टर से एंड फ्रॉम दो 22 चेप्टर 45 क्वेशन और 48 क्वेशन साते हैं तो वेटेज आप देखेंगे ज्यादा किसका आपके पास क्लास 12 के लिए वेटेज जादा है तो नॉर्मली आपका 12 प्रिपेर भी होता है क्योंकि आप प्रिपेर करते हैं यहां पर जब नॉर्मली चेप्टर वाइज और टॉपिक वाइज इस्ट्रिबूशन नहीं है इस इस दिस्ट्रिबूशन एक्कॉर्डिंग तो दे युनिट वाइज एक्कॉर्डिंग भी है जिन चेप्टर्स का वेटेज जादा है उनको आप पहले प्रिपेर करिये जिनमें कॉंसेप आपको रिक्वाइड है उन चेप्टर्स को पहले प्रिपेड करिये लास्टियर्स के पेपर्स अगर आपने देखे हैं जो बच्चे ड्रॉपर्स के उनके लिए कह रही हूं जो स्टुडेंट्स फोस्ट टैम 12 के साथ प्रिपेड करेंगे उनको भी एक्लियर है कि क्लास 11 स अगर आप यह चैप्टर्स के लिए बेस का फोमिशन करें तो एक तो पार्ट आपका अनधर चैप्टर्स के लिए भी प्रिपेड होता है तो फॉस्ट आपको प्रिपेड करना है क्लास 11 से सेल बायोलोजी के उनिट को. after आप स्टार्ट करेंगे जनेटेक्स क्योंकि जनेटेक्स conceptually अपका related है तो यहां पर आप जनेटीक्स के यहां जनेटेक्स की जब आप प्रिपेर करना स्टार्ट करेंगे ऎंटेक फेल्पीर का सेप्टर्स्ध। में थ्री चैप्टर से अगें जेनेटिक्स के यूनिट में इन इन इस थी चैप्टर से नियरली इकवल वेटेज है बट मिंदेलियन जेनेटिक्स रेशों का जो पोर्शन है और गैनिक एवलूशन में यूमन एवलूशन आप पढ़ रहे हैं डिफरेंट काइंट्स के थेोर यहां पर देखेंगे मेमोरी बेस्ट नहीं आ रहे हैं यूनिट में यहां पर कॉंसेप्ट्च वेश्चन आ रहा है प्लस क्वेश्चन जो है वह आपका प्रेक्टिस बेस्ट क्वेश्चन है उनको तोड़ा आप सौलब करिए गा अफ्टर अगीन 11 से प्लांट फिजियोल फिजिए गाल गवेश्चन आप लिटिल बिट्टिस कर सकते हैं अभी बटाम जो त्री चैप्टर सें रिप्रोडक्शन के यूनिट में चैप्टर सेंड चैप्टर फोर्थ इस त्री चैप्टर सार्व यह रिवरी इंपोर्टें देन आफ्टर आपको अगीन लास्ट्व नहीं करना यह में यह रिवरी बेस्टेंज यह attempts के रिवाइड यह रिविचे ऐंड पार्ड़ सब्सक्राइब करें तो इस तरह से डिसाइड़ करें तो इस तरह से डिसाइड करिये कि वाटेवर यह जो आपके 6 यूनिट है क्योंकि मार्श तक का टाइम आपके पास है and up to March आपको पूरा का पूरे बोथ लेविल्स को प्रिपेर करना है so maximum try to complete this level 1 preparation by the end of the December और maximum आप 15th January तक लेकर जाएए उसको ठीक है क्योंकि जो 12th के student है उनके फिर उसके बाद अगर time schedule regular चलता है तो practical से आपके start होंगे, March से आपके theory के exam start होंगे तो आपको वो भी एक tension होगा along with the preparation of need to buy end of December और maximum जो students है वो 15th January तक इस level 1 को complete करिये after that हम आते हैं level 2 की तरफ level 2 जब आप पढ़ना start करेंगे तो bio technology 2 chapters are there and one of the most important chapter from the class 12th syllabus conceptually in chapters को आपको एक बार बहुत अच्छे से समझने की ज़रूरत है once you are conceptually clear तो आपको यहां पे memory based भी नहीं है question memory based है पर आपको maghap नहीं करना है bio technology में आपको समझने वाला portion है PCR, DNA, fingerprinting, BT toxin की activity number of topics are there RNAi one of the most important topic है यह सभी आप समझे उसको और एक बार अगर आपने conceptually clear है आप उन topics के लिए तो आपको 2 or 3 times NCRT का revision required है secondly यह जो chapter से bio technology से as it is आपका NCRT से आते है so again there is no need to go out of NCRT for this bio technology then अब हम आते हैं one of the most important and quite boring unit है बच्चों के लिए that is from class 11th first living diversity again living diversity में 4 chapters है and 4 chapters में से 4th chapter है as such only one question is asked otherwise the most important part is 2nd, 3rd and 4th chapter so these 3 chapters you very well prepared when you come towards the living diversity then ecology 4 chapters from class 12th again weightage recently बहुत जादा increase हो गया है nearly 12 to 14 questions ecology से आपके repeatedly आ रहे हैं all the 4 chapters of the ecology you prepared very well and secondly जो ecology है वो दिखे आपका मगप करने वाला portion है so you try to mug up the things, mug up the data number of diagrams are provided, charts are provided so each and everything and strictly NCRT को follow करियेगा conservation का जो chapter है, last chapter that is the most important chapter number of protocols and rules and regulations are provided for preventing pollution so that part you remember very well okay, so ecology के 4 chapters ecology के लिए आप एक schedule भी बना सकते हैं जो droppers के students है कि एक particular time intervals पे आप chapters को regularly revise करते रहे हैं but उसको properly आप level 2 में ही prepare करिये next time आते हैं class 11th that class 11th का ये topic आप level 2 में इसलिए रखा हैं क्योंकि number of examples are there structural organization है in plants and animals हम study करते हैं at that time we studied that the in plant morphology and in plant anatomy quite confusing and number of huge examples are there so better, it is better that one time you clear your conceptual part and then you prepare this chapter or this entire unit during your level 2 preparation level 2 means 15 January के बाद जो आप start करेंगे अब यहां पे देखें आपको कहा है कि December and or 15 Gen तक आप ये level 1 complete करिये अब इसके बाद ये meaning नहीं है कि once you come towards the level 2 or you begins with the preparation of these units तो आपने इनको totally skip किया ये आपको नहीं करना है इसके लिए फिर आपको January से एक planning करनी है कि week में कितने दिन आपको इन chapters का revision करना है और in what dates or what days you are going to revise these chapters because again same thing I am repeating कि अभी आपने बहुत अच्छे से ये chapters prepare किया है but after that when you come towards the level 2 and begins with the preparation of these chapters तब आपने अगर इन topics को revise नहीं किया है so at the end of March और examination के समय आपको ये लगेगा कि पढ़ा तो मैने सब कुछ है पर आपको something haziness means blur हो जाता है subject कि कहीं से कुछ याद आ रहा है कुछ portion आप mix up हो रहा है 2 और 3 topics आपके mix up होंगे और कुछ पार्ट आपको ऐसे लगेगा कि बिल्कुल भी याद नहीं आ रहा है तो why these things are happened because regular revision is not take place तो revision को कैसे करना है वो हम उसी समय discuss करेंगे जब आप ये इतना preparation complete करते हैं तो इसको आप थोड़ा analyze करें यहाँ पे again में कहोंगे कि अगर आपको किसी topic में difficulty मान लीजे आपको human physiology difficult लग रहा है तो ये plant physiology के बजाए आप पहले human physiology ले लीजे and then you come towards the plant physiology but one unit from 11th and one unit from 12th equal weightage लेके चलिएगा ऐसा नहों कि आप पूरा का पूरा समय 11th को revise करने में लगा दे और class 12th के लिए फिर आपको hardly one or two months ही रहेंगे या few days in your end because 12th के जो 16 chapter है फिर repeat कर रहे हूं 12th के 16 chapters से 40 से 45 questions आ रहे हैं और 11th के 22 chapters से 42-45 questions हाते हैं biology पे इक्वल अटेंशन ऑन दे सिलिबस ओफ 11th इं 12th इतना ही आज मुझे कहना था next session में next topics के साथ और next difficulties जो भी students मुझे बताएंगे कि उनको किस तरह से difficulties आ रहे हैं अभी कुछ students ने मुझे कहा है कि जब वो unit wise decide करते हैं suppose human physiology पढ़ना start करते हैं तो उनको confusion होने लगता है कि किस chapter को पहले start करें या फिर किस chapter में किस topic को आफ एटेज जादा है तो वो part भी हम लोग discuss करेंगे unit wise discuss करना start करेंगे one by one okay so up to next session stay motivated, stay blessed and work hard music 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 music